तो कल लगने सारा है साल का दूसरा चंदरगरहन पहला चंदरगरहन तस चनवरी को लगा था और अब कल यानि पाथ चुन को ठीक 11 बच कर 11 मिनट पर लगेगा इस साल 2020 का दूसरा चंदरगरहन यह चंदरगरहन 11 बच कर 11 मिनट से शुरू हो कर अगले तिन की 2 बच कर 34 मिनट तक चलने वाला है यानि कि कुल 3 गंटे और 23 मिनट तक यह चंदरगरंड चलेगा और जैसा कि आपको पता है कि चंदरगरंड को जोती सी तस्टी से असुप माना जाता है तो आए जानते हैं कि वो कौन से काम है जो आपको चंदरगरंड के दोरान भूल कर भी नहीं करने चाह के साथ साथ इस वीडियो को लाइक और सेर भी करें ताकि हम आगे भी ऐसे वीडियो लेकर आ सके जैसा कि आपको पता ही होगा और ना भी बता है तो डॉंट वरी मैं आपको बताऊंगा कि यह चंदरगरंड उप्छाया वाला चंदरगरंड और इसलिए आपको सामाने चां को से देख सकते हैं और चंदरगरंड के समय चांद कुछ मटमेला साल नसर आने लगेगा और इस समय चंदरगरंड शुरू हो जाएगा और बारा बचकर चौपन मिनट पर यह चंदरगरंड पूरां चंदरगरंड के रूप में लोगों को नसर आएगा इस समय चांद पू बूल कर भी चंदरगरण के समय नहीं करने चाहिए तो आपको बदा दे गरण के समय आपको बूल कर भी खाना नहीं खाना चाहिए प्योंकि वेग्यनिक तस्टी को उन्ट से देखा चाहिए तो इस समय खाना सबसे जल्दी खराब होता है और गरण के दोरान सारी खात द्यव के दोरान मौत पूरण कार्य भी नहीं करते हैं वहीं गरवती महिलाओं को खुले में या आंगन में या च्छत में जाने से भी रोका जाता है यो कि माना जा रहा है कि गरण के अंदर बच्चे के ऊपर इसका नगरात्मग परभाव पड़ता है तो यह कुछ बाते हैं जो अंद विश्वास मानो या विश्वास जो भी बाते थी वह चंदरग्रण को लेकर वेग्याने को जो 30 सी तोर पर बताई गई है वीडियो के अच्छा लगा हो तो लाइक करें सेर करें साथ चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को तबाए फिर मिलते हैं नए वीड के लिए दन्यवाद